राजस्थान में मानसून की एंट्री हो गई है। 35 फीसदी से ज्यादा एरिया में मानसून एक्टिव हो गया। पिछले 24 घंटे की बात की जाए तो पिछले 24 घंटे में मानसून की बारिश के कारण जगह-जगह बिजली गिरने से चार लोगों की मौत भी हुई है। इनमें से पाली, चित्तौड़गढ़ में एक एक और बारां में दो जनों की मौत हो गई। सड़कों और खेतों में पानी भर गया। वहीं प्री मानसून और बिपरजॉय चक्रवात से बारिश का 28 फीसदी कोटा पहले ही पूरा हो चुका है। मौसम केंद्र की माने तो इस सीजन मानसून में सामान्य से 4 से 5 फीसदी कम बारिश का अनुमान जताया था, लेकिन शुरुआती डेटा इस बार पूर्वानुमान पर पानी फेरता हुआ दिखाई दे रहा है। दरअसल मौसम केंद्र नई दिल्ली ने जारी मानसून के फोरकास्ट में बारिश कम होने का अनुमान जताया था। इसके पीछे का बड़ा कारण मानसून जुलाई तक पश्चिमी प्रशांत महासागर में अल नीनो की कंडीशन में बना बनना माना जा रहा था। राजस्थान में मानसून कितना जरूरी है इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि राज्य में सबसे ज्यादा खेती इसी सीजन में होती है। पूरे राज्य में 165 लाख हेक्टेयर जमीन पर खरीफ की फसल बोई जाती है। इसमें चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का और इनके अलावा दलहन में मूंग, मोठ, उड़द, चोला, मूंगफली, सोयाबीन, कपास और गवार की बुआई की जाती है, जबकि रबी के सीजन में 100 से 110 लाख हेक्टेयर पर ही बुआई की जाती है। वहीं मौसम केंद्र जयपुर की माने तो मौसम केंद्र जयपुर ने 26 से 28 जून तक राजस्थान में अच्छी बारिश होने का अनुमान जताया है। दक्षिणी राजस्थान के आठ जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इनमें बारां, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, झालावाड़, कोटा, प्रतापगढ़ और उदयपुर शामिल है। जबकि रिपीट जबकि पश्चिमी राजस्थान की बात की जाए तो यहां पर बाड़मेर, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जालौर, जोधपुर, नागौर, पाली और श्रीगंगानगर को छोड़कर शेष जिलों में 26 से 28 जून तक अच्छी बारिश होने का अनुमान है।